हेलो स्टुडेंट्स तुसी एह दा जानी चुके हो कि इस वीडियो दा टॉपिक की है दा मार्च किंग इस दा टॉपिक जो की कैथरीन लिटल बेकलेस वलो लिखा गया एक बाइग्राफिकल काउंट है बाइग्राफिकल काउंट तो मतलव कि इह एक व्यक्ती दा जीवन ब्योरा है दा मार्च किंग टाइटल तो ही पता लगदा है कि इह कहानी उस व्यक्ती दी है जो की मार्च दा किंग है राजा है मार्च था मतलब हो मीना नहीं जिस विच्छ से प्रिख्या दिन दे हैं तो लगता हुगा कि मार्च लिड़ा फर्वरी तो बाद आंदा है परंतु यह ओह मार्च है जो की फॉजी बैंड तो देखे होने हैं में काफी सारे फॉजी कठे होके सड़क पे उत्ते चल दे हुए बैंड बजान जोन फिलिप सौसा वह व्यक्ति है जिसने सोतों उपर मार्च दिया तुना बनाईया अते इसे कारण उसनों मार्च किंग केहा जान दा है होन तो अड़े ले एक परिशन है जान वरी असान ही है जिकर तो अड़े जीवन बारे कुछ लिखना होवे जा कुछ दसना होवे ता उस वीच की कुछ होवे ठेंग एंड गिव यूरसल्फ आ फ्यू सेकंड साड़े जीवन दे विच मौदूद लोग असी किते रहन दे हा की कर दे हां साड़े की एम हन मतलव जीवन देविच की करना चांदे या की बनना चांदे या जीवन देविच जान फ्री सोसा दी कहाने वेचा सी इस महान संगीदकार वारे कुछ रोचकट नाौरे बारे पढ़ांगे तानु पता है ए उस वे ले दी गाला है जदों इंटरनेट, वाटसेप, योट्यूब, इंस्टाग्राम ए नहीं हम दे सी, हाँ हाँ, टीवी भी नहीं सी, ओदों भी लोग जून दे सी, इन्जॉय कर दे सी, ए उस टाइम दी कहानी, इस कहानी विच उस दे जीवन नू दिया कटना वादा बरना दिता हुए, जिमे के उस दा म्यूजिक स्कूल विच अडमिशन लेना, डे ओफ कंसर्ट, कंसर्ट हन दिया है, जदों स्टेज दे परफॉर्मेंसे हन दियाने, जॉइन बेकरी, बेकरी जॉइन करना, बेकरी तो मतलब जिते ब्रैड बिस्किट बन दे ह पठी लगे होई हुए, बेक्टो म्यूजिक स्कूल फिर दुवारा म्यूजिक स्कूल देविच आना, उफर ओफ ए सर्कस बैन लीडर, कर्कस बैन दे लीडर वलों, उफर मिलना, अन लिस्ट तू, स्टेडी म्यूजिक इन दा मरीन बैन, मरीन दे विच, मरीन असल दे दाखिल होना लीडर आफ यूएस मरीन बैंड यूएस मरीन बैंड दा लीडर बनना एक कुछ कटनावा दबरतांत असी इस लेसं दे बिच पढ़ना है चलवाओ एक करके नहीं कटनावा वारे पढ़ दे हैं जॉन फिलिप सोसा एक खुझेज अपनी मादेना खड़ा प्रेड नू लंग दे हुए देख रहे हैं तो इस उनाइटेड स्टेट दा मरीन वैंड उना दे वालनू चले आ रहे हैं फिलिप जंप अपने डाउन डाउन एक्साइड ली बड़ाई उतेजत है जंप मार रहे है अपनी जगा ते खड़ा है लुक मामा देर पापा नाओ देखा मामा हुन पापा आ रहे हैं मार्चिंग अलाउन दे ब्रा सेक्षिन अलाउन चले आ रहे हैं बड़ी हैंडसम लग ये विंक्ट एस वेंड बाए कोल दी लंगे था अकमार के लंगे फिलिप ग्रिंड बैक बने भी दंदियां का टिके दिखा दे घृ गृंड ग्रिंड त मतल हुना है हसना जी चे कहने है कि दंद दहा के हस दे अउसनो क्या जानदा फिलिप लवड बैंडस अन दू अब बड़ा प्यार से थारां सो सथ दे सालां दे दोरान देश दी राजतानी क्वधिया जगा स जिते ओनानू सुनया जा सकता सी वाशिंटन मौन फूल बैंद फ्लिप लप बैंडस न प्या हुआ सी ते फिलिप नू सौरी प्यारे सी अवधिर избन दू सॉरी प्यारे सी वाइद आउ Caitlin लेंदा सी झाड़ वाच दू दौरी आ प्यारी ओं ही वोग तो बिकम मुजीशिन ते जदों एहे बैंड लंगदा हुया गली दे विच गाइब हो गया तो उसने फैंसला गेता संगीत कार बड़न सून 7-year-old फिलिप साथ साल दे फिलिप ने गवांड दे विच मुजीशिक स्कूल जाना शुरू करते तो ही लाइक आल इस तडिज बड़न अपनी सारी पड़ाई पसांद सी पर वाइलन बजाना उसनों खास करके बड़ाई बड़ी अलगदा सी उसनों बेस्वाल खेलना भी बहुत पसांद सी और फिलिप सारा टाइम वाइलन बजान विच्छी बड़ाई काड़ा सी उसनों बेस्वाल खेलना भी बहुत पसांद सी तो एक्षाम जद ग्यारा साला आदा लगए बड़ाई बड़ाई कर एप तो एक पांगे बीच पह गया है इस लिए पहला अडरा सी पार्ट केता है इस लिए उसने मुजिक स्कूल जोईन करना वारे गल किती सी हुन डे ओफ कंसर्ट वाली का टनाज़ी है गिया है उस दी गल हुन वाली है त्यान नाल सोने हो एवरी येर एन इवनिंग कंसर्ट वास गिवन बाई दा म्यूजिक स्कूल हर साल स्कूल वल्लों एक शाम दी कंसर्ट रखी जान दी सी तुसी इसनों एन्यूल फंक्शन भी चाह कह लो पर कंसर्ट हों दी है जित्थे स्टेज दे उत्ते आके लग लग तरह दे कलाकार पेशकारी करते है इस साल फिलिप दी चोन वाइलन वजान ले हुए सी ओवी सोलो मतलब एकलाई कलाकार पेशकारी करते है इसले कई मिन्यातों ओ एक छोटे बैंड नू डिरेक्ट करके पैसे कमा रहा सी इसले कांसर विच पेशकारी देन देस्वांद विच उस दी अंदर कोई भी तरह अंदी का बराहत नहीं सी उसने एक मूरखा वाला कम किता अन दे वेरी डे अव दे कंसर्ट फिलिप पिच्च आ गेम बेस्वाल जिदन कंसर्ट वाला दिन सी उदने उसने बेस्वाल अली का गेम खेडी वाज टायर अन पफिंग एजी केम डैशिंग होम एट सपर टाइम शाम डे वेले जदाकार आया तो थक्या होया थाउंसां होया पया एपषी डाट वाइस ट्रीक्ड अक्रोस इसमस्ट फोरहेड उस्से गिले मथे ते मिन्टी का औरन तारिया बनिया हुयां सी, his clothes were dusty and wrinkled, उसे कपड़या नू मिटी लगी हो इसी, अते हुना विच बट पहे हुए सी, I am starved, he cried as he passed the kitchen on his way upstairs, जा दोड़दा होया, पोड़िया वालनू जा रहा सी, तर सोई कोलो लंगदे हुए, कहनदा है, मैं पुखा, there was no answer, and suddenly Philip realized that something was wrong, कोई जबाव नहीं आया, अचानक फिलिप नू लगया कि कुछ गड़वड है, the house was so quiet that he could hear the slow ticking of the big clock in the hall, कर इना शांत है कि हाले विच बड़ड़ी कड़ी लगी हुई है, तिक टिक दी वाज उसना ही दे रही है, where is everybody he yelled, चिलांदा है, किठे के सारे, puzzled by the silence of the house, Philip ran into the kitchen, उन कर दी शांती नू लेके कबर आया, Philip दोड़दा हुए, kitchen चा जांदा, on the table he found some sandwiches and a note from his mother, table दे उते कुछ sandwich पही है, ति उस दी मा वलनो लिखया हुए, एक note पही है, she had been called away very suddenly by the illness of a friend, एक दोस्दे विमारी कार नुसनू अचानकी जाना पह गया, she would not be back until late evening, देर राद तक बापस नहीं आ पाऊ, Philip looked at the clock, Philip clock बाल देख दे, he would have to hurry to get to the concert on time, concert ते समय सिर पहुंचल ले उसनू काली करनी पाऊ गी, he washed gobbled a sandwich and ran to his mother to dress, उसनी आत्मू तो या, एक sandwich आके मूँ देख छूसिया, ताकि फटा फटा खा सके, ते अपने कमरे वाल कपड़े पाउनली दोड़ गया, he looked for a shirt in the drawer where his clean laundry बसके, जिते साफ तुले हुए कपड़े रखे जान दे सी, उसने अपनी shirt उना दराजां विच देखी, the drawer was empty, the laundry had not yet come back, दराज खाली सी, तुले कपड़े हल तक नहीं सी आये, oh Philip mourned for lonely, what shall I do, I can't play without a clean shirt, ते की केंदा कर्च कर लाई है, हुण मैं की करा, बिना साफ शाट दे मैं वाइलन की में बजाऊंगा, suddenly Philip realized that he ought to tell his music teacher professor Sputa at once, अचानक फिलिप नूँ ख्याल आया कि उसनू अपने music teacher professor Sputa नूँ हुनी दसना चाहिए, he ran over to the school and gasped out his story, दोड़दा होय स्कूल जान दा है, ते साउं साउं होया अपनी story दस दा है, at first the professor scald with concern, पहला दा प्रफेसर ने उनूँ चड़किया, but then he said that's all right run to my house tell my wife to give you one of my shirts, पर फिर केंदे ठीक है, दोड़के जा मेरे कर, मेरी का अरालीनु कहा है क्यो मेरी एक शर्ट तनू देदे, Mrs. Sputa quickly fetched one of her husband's white shirts, Mrs. Sputa फटा-फट जाके अपने पतिरियां चित्यां शर्ट ना विच्छों एक शर्ट ले आई, but when Philip put it on she began to exclaim, oh dear gracious, परन्तु जद फिलिप नेओ पाई, तक हैंदी है, oh my God, the shirt was so large that Philip was almost lost in it, shirt, how you anybody see that Philip was in the back of the shirt, ग्वाची गया, Hastily, Mrs. Sputa found a box of pins, कली कली मिसी स्पुटा ने, पिन्स एक बॉक्स लेंदा, इने twinkling her nimble fingers, pinned and a tucks in the shirt to make it fit, फिलिप आख चपक देई, उसनियां तेज उंगला ने, फिलिप दी शिर्ट देविच एनिया के पींज लगा देती हैं कि उनू फिट हो, they both heaved a big sigh of relief when the job was finished, तो तो काम खतम होया था, दो ने सुखता सान लिया, then free from anxiety, फिलिप hurried back to the school, फिलिप छेती देनी school वापस आगया, the concert finally began, अखिरकार concert start hoi and soon it was time for Phillips also, तो छेती ये फिलिप दी बारी भी आगी, he stood up, placed the violin under his chain and raised his bow, खलोता है, violin उसने बनी ठोटी रेठा टकाई, ते अपनी कमान चकी, bow, कमान, जमें तीर कमान हुंदा है, उद्दा दीर हुंदी है, कमान वर गी, violin बजान दे लही, with horror he felt a pin pulling loose in the back of his shirt, डर्णालों ने महसूस किता कि उसी shirt दे पिच्छे वाला एक pin loose हो गया, but he recalled how many pins had been inserted in the shirt and thought losing one won't matter, फिर ओं याद कर दा कि अन्या सारिया पिना लगिया होई या shirt दे बिच्छे जेक गई, कोई फर्क नी पहना, Philip started to play, Philip ने violin बजानी शुरू किती, at first his right arm moved back and forth slowly then more swift, पहला ता सजीवा होली होली चली अगे पिच्छे फिर होरती जी देनाल, before long the pins that were holding his collar pulled out, ते च्छेती होई, ओ पिंस जिने होदे collar नो सांपया है सी निकल गिया, the loose large shirt collar began to creep up and back of Philip's head, हुन शुर्ट दा बड़ा सारा खुला loose collar है, ओठों जड़ी shirt है कि यह फिलिप दे सिर्दे पिच्छे नू चर्ण लग, then the unruly sleeves grew loser and longer, फिर जड़ी अभावा ने ओवी टिलियां पहके, लंबियां हों लग पहिया, suddenly the shirt fell away from his, अचानकी shirt गर्दन दे बिच्छों गिर, the audience began to laugh, धर्शक हसन लग पह, in embarrassed confusion, फिलिप forgot what he was playing and stopped complete, उनकब राया होया, फिलिप ले गया भी हो, क्या बजा रहा है, तो पूरी तरह ही रुक, the disaster so upset him that, he rushed off the stage and sulked in a dark car, disaster, बड़ा बड़ा जोसे शवद यूजगता गया, मतलत वही अंदर ऐसे, so इसकारण उनना upset hoya, की stage तो ही पाज गया, ते जाके एक ने रेख होंजे च दुबख गया, fighting back tears he mumbled gloomily, I wish I were dead, आंसु रोकन दी कोशिश करता होया, अपने बिच्चे दुख दे मारे, बोल लिया, काश की मैं मर जान्दा, refreshments were served after the concert, but Philip was too busy to have any, concert तो बाद, खाना पीना जेता गया, पर फिलिप एना busy सी, कि उसनो कुछ नहीं मिले, he mingled with the crowd as quickly as he could, hoping to avoid Mr. Sputa, Mr. Sputa तो बचन दे ली, ओहो पीड दे बिच, छेती दुछेती mix हो गया, after a wishful look at the ice cream, फिलिप was about to slink out, when a booming voice behind him scoffed, ice cream ते एक चाहना परी निगा मारन तो बाद, फिलिप तो खिसक नहीं लगया सी, कि उसने पिच्छों पारी पर कम आवाज आई, well Philip you made a nice mess of it, तो फिलिप तो वाकई बड़ा गाह पादेता है, फिलिप turned and found himself face to face with his glowing teacher, फिलिप को मुदात है अपने टीचर नो अपने सामने खड़या पांदा, with no sympathy for poor Philip, Mr. Sputa continued on his name, no refreshments for you, you shouldn't have spent the day playing ball, उन बिना किसे द्या पावना दे Mr. Sputa कहना जारी रख दे हैं, तेरे लिए कुछ खान पीन वाला नी मिलना, तेनू अपना दिन बाल खेट दे हुए नहीं बिताउना जाहिदा सी, you should have been preparing for the important work of the evening, तेनू शाम दे महत्तव पून कम दी त्यारी करनी चाहिदी सी, you ought to be ashamed, तेनू शर्मानी चाहिदी, फिलिप hung his head, sighed heavily and trussed home, फिलिप ने सेर सुट लया, पारी होंके लेंदा होया, करवलनू हो लया, the incident left such an impression on him that he always remembered it, इस कटना दा उसते एदा दा प्रवाप पया कि असनू यह हमेशा जाद रहे, he never again try to mix work and play, so this day of concert नू लेके कटना हून अगे वाद दे हैं याद होगा ना खेड़ी कटना होगी हून, joining bakery, yes, so but that was not the last time that he got himself into trouble with Mr. Sputa, परन्तु यह आखरी बार नहीं सी, जदो उस्ते थे Mr. Sputa दे विचकार कोई गल होई होई, one day when Philip was 12, both he and his teacher were feeling tired and cross, एक दिन फिलिप जदो बारा साला था सी, ओहो ते उस्ते टीचर ठक्के होई सी, they got into a heated argument over a trifle, छोटी जी गाल नू लेके गर्मा गर्म बहस होगी, as a result, फिलिप रिटर्ण होउम convinced that he no longer wanted to take music lessons, उसने अपने पिता नाल इस मामले दे गाल किती, well commented Mr. Sousa, it seems that you don't want to be a musician, Mr. Sousa ने क्या ताएं लगदा है कि तू संगीतकार नहीं बनना चांदा, Is there anything else you would prefer to be? कैस तो लवा कुछ होड है जो तू करना चाना? Yes, I want to be a baker. फिलिप कहना हा, मैं बेकर बनना चाना, बेकर जो बेकरीज कम करदा है, bread, biscuit को गएरा, बढ़ांदा है, बढ़ांदा है, सुनू बेकर कहनने है, Mr. Sousa's eyebrows flew up, A baker? He asked in surprise, Mr. Sousa, जहां खुली हैं रहेगी हैं, हरान होई पुछ दे हैं, बेकर? Yes, a baker. फिलिप अंसर फर्मली, बड़ी दृत्ता नाल, फिलिप नहीं कहा हाँ, बेकर, If that's what you want, replied Mr. Sousa, I will see what I can do to get you a suitable position in a baker. Mr. Sousa ने कहा, अच्छा जे तूँ ए चानना है, तो मैं देखता है किसे बेकरी देनूँ, वदिया जी जगा दवादमा, I shall go and attend to it right away, मैं जाके उनी देखता हैं, And he went out of the house, तेकरों बाहर चले गए, Soon Mr. Sousa came back, Well son, he informed Philip, I have been talking to Charlie the baker, चेतिये बापस आये, आके फिलिप नू दस्या, कि मैं चारली जड़ा के बेकर रहा हुदेना गाल किती है, His shop is a few blocks away, उस ती दकान कुछ block अगे है, And he will be glad to teach you how to bake bread and pies, ते बड़ी खुशी खुशी ते नू सखा हुगा, कि मैं bread and pies बनाईया जाना, He is expecting you tonight at half past day, आज रात साथे आठवेजे तेरी उड़ी कर हुगा, Good, said Philip with a little enthusiasm, थोड़े जोश्दे नाल, Philip के अंदा चंगा है, Mr. Sousa put his hand on Philip's shoulder and continued more, Mr. Sousa ने Philip दे मोटे दे हाथ रखे आते थोड़ा गंबीर हो के कहा, Philip, I have noticed that bakers aren't always well educated, I believe that it would be profitable for you to educate yourself beyond the level of most bakers, ति मैं लगदा है कि तेरे फैदेच होगा जे कर तूं बाकी रे bakers नाल हो, जादा पड़ लिख जामें, Perhaps you will then be more successful in your business, शायद फिर तू अपने business से बिच जादा सफल होंे, For this reason I must insist that you keep on with your education even though you stop taking your music lesson, इसे कार्ण मैं चादना है कि आमें तो music lesson लेने चाड़ देए, पर अपनी education जरूर लई जाए, When you have finished school you can become a full-time baker, जा तो school खतम हो गया फिर तो पूरा time baker बेकर बंसा, Philip willingly agreed to continue his education, Philip अपनी सिख्या जारी रखन लई, मन गया, At 8.30 that evening Philip went to the bakery, उस शाम साथे अठवेजे, Philip bakery गया, There he watched the bakers at work mixing bread and making pies, ओथे उसने बेकर नू, bread mix कर देया नू, ते पाइस बनादेया नू देख्या, Everything he saw was new to him, and for a while it seemed very interesting, जो कुछ भी देख रहया साब कुछ नमया ओदे लही, ते उसनो इहे बड़ाई, interesting लग रहया, The bakers impressed Philip with their speed and skill, and he was amazed at the amount of bread that was being made, बेकर दी speed देखके उना दी निपनता देखके बड़ा परवावित होया फिलिप, ते देखके भी हरान होया भी किनी जादा मात्रा बिच ब्रेड बन रही है, Later he grew tired and slept while the bread was baking, बाच ठक गया अते सो गया जदों bread पक रही है, Very early the next morning Philip helped load the big bakery wagon, अगली स्वेर तडक सार फिलिप ने बिकरी wagon नों लोड करने विच help किती, then he went out with the driver to deliver the bread, फिर द्राइवर देना ब्रेड देन ली गया, by 8 o'clock he was through and went home to breakfast, अठवेजे बिला हो गया, तेकार नास्ता करन ली चले आगया, Philip kept his agreement with his father and went to school, that Philip ने अपने पितानाल किता वादा नहीं बाया, ते उस स्वेर school चला गया, after school he did not feel like playing baseball, school तो बाद उसनों baseball खेलंदा भी माननी होया, too tired to do anything else he went home and sat around until after, हो रुज करन तो इनना थक्या होया है क्यों कर गया, बैठा रहा शाम देखाने तक, then it was time to return to the bakery, फिर बिक्री जान्दा समा हो गया, where he spent another evening very much like the, जिथे एक होर शाम उसने बतीद किती, पहली तरह, after helping with the morning delivery he went to school again, स्वेरे ब्रेट देन तो बाद, फिर स्कूल गया, but he was too tired to learn much, एनना थक्या होया क्यों थे जादा सिख नहीं सक्या, when evening came, he dejectedly dragged himself off for his third night of work at the bakery, जाज शाम होई, बेक्री ते तीसरी रात दे कामली, अपने आपनू क्डीजदा होया, लेके गया, watching the bakers no longer seemed interesting, उन बेकर्ज नू देखना उसनू interesting नहीं सी लगदा, about midnight the bakers baby started to cry, अधिक रात नू बेकर्ज आएड़ा बच्चा है और उन लगपया, the bakers wife said to Philip go upstairs and rock the cradle, बेकर दी पतनी ने फिलिप नू क्या उपर जा दे जाके डपालना है उसनू only half awake poor Philip did as she, the cradle swam before Philip's sleepy eyes as he began to rock it, चूला जदो हलान लगए, ताँ उस दियां खाज पहली नीद है, ताँ उस दे मुरे हो, तैरन लगए, in a twinkling he had fallen asleep ignoring the baby's loud yells, बच्चे दियां उच्ची उच्ची चिकान भी नजर अंदाज कर दे होए, एक second दे बिच सो गया, when the baby continued to cry, its mother ran upstairs to see what was wrong, जिस बच्चा रौन दे रहा, तादी माँ दोड़के उपर आई देखन ली पिए की होया, की गड़़द है, she arouse Philip and scolded him, उनने फिलिप नो जगाया चेटका देती हैं वेन फिलिप गॉट होम आफ्टर डिलिवरिंग ब्रेड ऑन दा थर्ड मॉर्निंग यह अटरली एक्जाउस्ट जदो तीसरी स्वेर ब्रेड बंडन तो बाद फिलिप का रबापस आया तब पूरी तरह थक्या होया सी इस फादर सेड हाओ दो यू फिल दिस मॉर्निंग पूछया आज स्वेरे की में मुसूस कर रहे हैं बट फिलिप फैल साउंड श्लीप बिफोर ही कुट अंसर इस तो पहला की जवाव दे सख़दा फिलिप गुड़ी निंस हो गया इने लोग वाएस मिस्टर सॉसा मर्मर इंस्ट्चिंस तो मिस्स सॉसा गिव दे लैड सम ब्रेकफास्ट और पूट इम तो बैट लेट लेट इम स्लीप बड़ी तीम ही वाज दे विच उस्दे पिता ने उस्दी माता नू केहा कि मुंडे नू नास्ता कराके बैटते असारा दिन सौन दे लेट इवनिंग ही सेट तो इस सन अफकोर्स यू स्टिल वांट तो बैटे नू क्या बेटे नू क्या बेशक तो ओन भी बैकर बनना जांदा है ना है ना फिलिप नो ग्रॉंड दा वेरी बॉई आई दैन बी ए बैकर ता आहां पर्दा हुया थक्या ह बैकर बनना होता मैं मरना पसांद करूंगा तो इह सी फिलिप दा बेकरी जोइन करन वाला इंसीडेंट इस तो अगे भी हले उसी लाइफ दे विच कुछ कटनावा बाकी हैं जेडियां की अगले पार्ट दे विच पढ़ांगे तो मिल दे हैं तो लेट्स हैवा लिटल ब् कि विल मेट इन नेक्स पार तिल एं बाइ